पूरे देश के लिए आज सोनो सूद एक बहुत बड़ी इंस्पिरेशन बन चुके हैं देश भर में जब भी जहां भी कोई मुसीबत में होता है तो एक सोनो सूद जी को मेसेज या ट्विटर या कोई फोन कॉल या मुझे पता चला है हजारों लोग इनके घर पे रोज पहुंचते हैं जो इनके पास जिस भी तरह की मदद चाहे वो मेडिकल मदद हो चाहे वो खाने की मदद हो चाहे वो किसी भी चीज की मदद हो किसम किसम की मदद लेने के लिए पहुंचता है उसको मदद मिलती है यह अपने आप में एक अजूबा है अपने आप में एक करिश्मा है कि जो इतनी सारी सरकारें नहीं कर पारी वो आज सोनो सूथ जी कर रहे हैं तो अभी इनके साथ काफी लंबी बाचित हुई हमने समझा इनके सारे जो काम इनक उसके उपर काफी लंबी बाचित ही हुई जो जो काम ये कर रहे हैं कैसे कर रहे हैं इतना बड़ा network इन्होंने कैसे बनाया इतने resources कैसे आए हमने दिली सरकार में जो अच्छे काम चल रहे हैं उसके बारे में भी सोनु सूजी को हमने बताया, एक जो अच्छा डवलप्मेंट है कि जो हमारा दिल्ली में हम देश के मेंटॉर्ज नाम से कारेकरम अभी पाइलिट बेसिस पे चल रहा था, अब कुछ दिनों के बाद इसको लाउंच किया जाएगा, मैं बहुत ब्रीफली इसको बता देता हूँ कि जैसे जो खासकर सरकारी स्कूलों में हमारे बच्चे पढ़ते हैं, वो बच्चे बहुत गरीब बैक्गराउंड से आते हैं, उन बच्चों के परिवारों में उनको सही दिशा और गाइडन्स देने वाले लोग कम होते हैं, मान लीजिए कोई बच्चा फैशन डेजाइनर बनना चाहता है, कोई बच्चा सिंगर बनना चाहता है, कोई बच्चा कोई पर्टिकलर केरियर उसे पता नहीं होता है, मैं कहां जाओं, किसके पास जाओं, कैसे जाओं, उसके परिवार के लोग भी उसको नहीं बता पाते ह ऐसे में हम लोग अपील कर रहे हैं देश के लोगों से जो पढ़े लिखे लोग हैं कि आप आईए सामने आईए और सरकारी स्कूल के एक, दो, तीन जितने भी आप बच्चे ले सकते हैं आप उतने बच्चों को के मेंटॉर बनिये तो उनसे आप लगातार फोन पे बातचीत करते रहे हैं उनको फोन पे आप गाइड करते रहे हैं बच्चे आपको फोन करकर के पूछते रहेंगे और कई बच्चे स्ट्रेस में होते हैं हमने देखा है कि इस वाले एज ग्रूप के अंदर सुइसाइड भी बढ़ते जा रहे हैं स्ट्रेस में होते हैं इमोशनल स्ट बनने के लिए तयार हो गए हैं जिसके लिए मैं उनका बहुत-बहुत शुक्रियादा करता हूं उन्होंने का है कि वो भी कुछ बच्चे बच्चों के मेंटॉर बनेंगे और वो लोगों को अपील करेंगे देश भर के लोगों को कि वो भी मेंटॉर बनेंगे अमैं सोनु कि आज मैं इस प्लैटफॉर्म के हूँ विजनरीज के साथ मैं जब एजुकेशन का नाम आता है तो देश में दिली का नाम हमने हमेशा देखा है कि अगर एजुकेशन हो तो डेली जैसी हो जब एजुकेशन का स्थर बढ़ेगा और मुझे बताने की जरूरत नहीं है कि डेली में किस लेवल का चेंज़ आया है और थैंक्स तू सर फो डाट जब लॉक्डाउन शुरू हुआ लाखों माइगरेंट्स के साथ जुड़े उनकी मेडिकल की प्रॉब्लम देखी तो एक एक बहुत बड़ा मुद्दा था पहले लॉक्डाउन में करीबन दो हुजार से बाइस सो बच्चों को हमने बढ़ाया और अभी करीबन बीस हजार बच्चों को इस सूचारिटी फांडेशन हम लोग पढ़ा रहे हैं लेकिन जैसा अरुण सर ने कहा कि एक बहुत बड़ा क्वेशन माग होता है कि उनको पता नहीं है कि क्या करना है मैं क्या करूं कई बार हमारे जो अच्छी फैमिलीज के माबाब होते हैं पढ़े लिखे होते हैं बता दें कि बहुत सारे फैमिलीज हैं जिनको बताने वाला कोई नहीं है उनको एक रास्ता तो दे दिया आपने एक प्लैट्रॉम दे दिया, अच्छा स्कूल दिया, अच्छा सर दिया, लेकिन उन्हें बताने वाला नहीं कि आप करें गया, दिशा कौन सी पकड़ें, तो उस समय हमें वो लोग जाहिए जो एक बहुत experience साथ में लेकर आते हैं, जो आपके mentor बनते हैं, जो आपको बताते है कि आप क्या कर सकते हैं, वो हर घर के अंदर कहीं नहीं कि एक mentor है, लेकिन उसे पता नहीं है कि वो कैसे उन तो पहुंचे, तो मुझे लगता है कि आज दिल्ली सरकार ने एक वो मौका दिया है आपको अच्छा काम करने का, हम हमेशा बोलते हैं कि मैं करना चाहता हूँ पहल इसके mentors का, यह वो platform है, जहां पर कोई भी इनसान, चाहे वो अभी भी जिंदीगी के पढ़ाव चड़ रहा है, अपने आपको बनाने की कोशिश कर रहा है, वो एक बच्चे का, दो बच्चों का, दस बच्चों का mentor बन सकता है, उसे बता सकता है कि आप life में क्या करें, क्या लोग, engineering करने चलेगे हम लोग, लेकिन आज इतने ज़ादा platform से, इतने ज़ादा एविनी से और इतनी ज़ादा रास्ते खुल गए हैं, जहां पर लोगों को पता नहीं है, पर लोग जो इन रास्तों से औरड़ी गुजर चुके हैं, या कुछ सफर तै कर चुके हैं, उन ल लोग डाउन हुआ तो हमारी दोस्ती का एक अलग रास्ता, इसलिए मिला क्योंकि हमने बोला कि चलो हम बच्चों का भविश्व बदलने की कोशिश करते हैं, उनको करने की पढ़ाने की कोशिश करते हैं, और आज हम हजारों बच्चों को पढ़ाएं भी, so my request to everyone, जो भी listeners ह या हमें सुन पा रहे हैं, आज आपको एक अच्छा काम करने का मौका दिया जा रहा है, देश का मेंटॉर बनने का मौका मिला जा रहा है, हम लोग हमेश्व शिकायत करते हैं, कि भी या यार हमारे लिए फलाना आद्वी कुश नहीं करता, हमारा ये हग बनता है, हमने बनाया है, बल्कि आपके लिए एक प्लैट्फरम बनाया है, देश के लिए कुछ करने का, सो बी ए पार्ट ओफ इट, चुनिए उन बच्चों को, आज हर एक बच्चा गर आप एक भी बच्चे को दिशा दे पाते हैं, और उसे बना पाते हैं, सो आई थिंक उससे बड़ी भक्ति वाली कोई फिली नहीं होगी और उससे बड़ा देश को योगदा नहीं होग अगर आप वो कर आए, एक उपृचूनिटीट और यह फिल ब्लेस्ट की आज अप्रेशिप अरविन सरे मिन ए रागम भाई कि गईवन मे उन आन बच्चूनिटी गिमें और हजारों नह बड़ा, तो I think वो समय आ गया है कि हम इस सब के साथ में खड़े होना है और करके बताना है So thank you so much for this sir Sir, any discussion about Vandab elections? Because obviously the decisions from the corner No politics, कोई politics discuss ने किया है ये उससे भी बड़ा मुद्दा है, मुझे लगता है इससे बड़ा को मुद्दा नहीं हो सकता My question is for Sotho Sotho Sir, are you interested in fantastic elections? Either you or anybody may talk? Yeah, if you don't know, you will not be able to talk about it Yeah, if you don't know, you will not be able to talk about it Sir, only one thing I want to ask you, sorry Sir, only one thing I want to ask you Sir, only one thing I want to ask you Sir, only one thing I want to ask you Yes, only one thing I want to ask you No, nothing, there is nothing political I am always maintaining that People always say that if you want to do a good job, then come to politics Why can't you come here? It is a very great field and I think if you come here So one has to be blessed, but as of now, we haven't discussed anything political Because I think this is a big deal with it And this is above all Like I said, you know, we haven't discussed anything political We have so much fun talking about this We have so much fun talking about this Yes, sir? Sir, all the good things are good I will do a good job tomorrow I will do a good job tomorrow I will do a good job tomorrow Sorry, sir? I will do a good job Sorry, sir? I will do a good job tomorrow I am very happy I am very happy I am grateful To see The people who are coming to Japan Why do you think This is a great job today You know That's all You know यह देली में हुआ है वो किसी को बतानी की जोरती है वो सिर्फ एक्सपिरियेंस किया सिता है और मुझे लगते है ना सिर्फ पंजाब देश के हर कोने में होना बड़ा इंपोर्टेंट है हर एक जाए ने इसा मैं ने अश्चा कि कोई प्लिटिकल मतब सो दूर दूर तक नि ह हमारा हमने सोचा भी तो हम चाहे पीए और देश के मेंटोर बनने की कोशिश कर रहे है हम लोगे है अभी जो लॉंच होगा इसका देश के मेंटोर्स का जैसे मैंने बताया कि सोनु जी उसके ब्रेंड एंबसेडर है लगबग around mid-september date अभी fix कर लेंगे उसका program का launch होगा अभी pilot project हमने किया था पिछले एक देड़ साल से वो pilot project बहुत successful रहा हमारा जो mentors थे उनके भी experiences बहुत अच्छे थे जो बच्चे थे उनके भी experiences बहुत अच्छे थे तो mid-september में इसको करेंगे जहां तक film policy है मैं आप स दिस्कस करना बूलिया दिल्ली सरकार अब एक film policy लेकर आ रही है तो मैं पहली फिल्म लेकर आता हूं सर को मैं आज मुलाकात हम देड़ घंटा वेठे लेकिन हम यह mentor वाले कारेकरम में और इंके काम को सुनने में और उसमें इतनी ज्यादा मश्बूल होगए वो discuss करने का अच्क्डिक अच्छबाद अच्पू कर दो मैं लेकर अच्छब को यह थाइट नहीं लेकरम में अच्छबूकर प्रफ